पंजाब इसम्बली में हंगा मार आई चोर चोर का शोर ओपोजिशन का शदीद एहतजाज आटा चोर और बिजली चोर के नारे लगा दिये डेप्टी स्पीकर का भी एहतजाज कहा जिस पुलिस ओफिसर के खिराब शिकायत की उसे अच्छी पोस्ट दे दी गई ओपोजिशन अरकान को बोलने का मौका देने पर हुकुमती अरकान भी नाराज एवान से वौक आउट के गए लिगी अरकान का पंजाब समले की सीडियों पर भी एहतजाज आज सब लोग महंगाई की दुहाईयां दे रही है पूरी कौम इस हकूमत को देख रही है इमरान खान का एक एक वादा जूटा साबित हुआ हम्जा शहबास के तनकीदी वार जो एक महंगाई ने पाकिस्तानी अवाम के होश उड़ा दी हैं पाकिस्तानी कौम देख रही है कि कि चौदा माह हुए है इस हकूमत को आए हुए पी टी आई के अंदर बैठे हुए वुजरा जो है वो भी महंगाई के खिलाव बात कर रहे हैं कि हम लोगों को कैसे फेस करें जो कंटेनर पर चड़कर खान साब दोनों हाथों से कौम को वादे किया करते थे आज हालात की सेत्म दरीफी देखें तो एक एक वादा किस तरह जो है वो जूटा साबित हुआ खैबर पफ्तून खुआ इसमली भी मचली मंडी बन गई ओपोजीशन अरकान का एवान में शदीद एहतजाज बिजली चोर और आटा चोर के नारे शौकत यूसफजाई का उपोजीशन से मौफी मांगने का मतालबा अकरम दुरानी कहते हैं स्पीकर के मौफी मांगने तक एहतजाज खत्म नहीं होगा बिलावल भुट्टू एक बार फिर हकूमत पर बरस पड़े बोले बेनजीर इंकम स्पोर्ट प्रोग्रेम पर हमला गरीब अवाम पर है नालाइक और नाहल हुकमरानों को गरीब खवातिन की माली इमदाद बरदाश सही दिखाएगे खुआप पुराने पाकिस्तान में ही रह गए नौजवान हाथों में डिग्रियां लेकर घूम रहे हैं पाकिस्तान मुश्किल वच्ट से निकल आया कोशिश है पाकिस्तान को फलाही रियास्त बनाएं अब तक अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर होता रहा हर माह 80,000 अफराद को बगए सूथ करजा देंगे वजीर राजम का लईया में एहसास असाचा जात मुन्तकली प्रोग्राम की तक्रीब से खिता हमारी भी तो सुन लो लईया में नजर अन्दास करने पर तहरीक इंसाफ के कारकुनान का इहता जाज पी टी आई के जलाई सद्र गाबर खेतिरान को पिंडाल में जाने से रोक दिया गया वो साथियों समेश वापस चरोगा अटार्नी जर्नल ने इस्तीफा दिया या उनसे लिया गया दोनों तरफ के बेयानात ने मौमला और उल्चा दिया साथिक अटार्नी जर्नल अन्वर मनसूर खान ने सुप्रीम कोर्ट से गयर मश्रूत मौफी मांग ली बेयान वापस लेने का तहरीरी मौफी नामा अदालत पे जमा करा दिया सुप्रीम कोर्ट का छे माह में कराची सरकुलर रेलवे चलाने का हुकम चीफ जस्टिस सेकेर्टरी रेलवे पर बरहं आप ना एहल हैं अभी आपको जेल भेश देंगे छे माह में ट्रेन ना चली तो वजिर आजम और वजिर आला के खलाफ तोहीन अदालत की कारवाई होगी चीफ जस्टिस के रिमार्स सिन्द के वजीर साइब गरी का कहना है हम घर ना गिराने के मौकिफ पर काइम हैं मतासरीन को हमने सुप्रीम कोट के बाहर नहीं भेजा सरकारी जमीनों पर कबजे करने वाले सरकारी अफसरां के हिलाफ पारवाई जोनी चाहिए तमाम इदारे एक पेश पर हैं तो फिर बदहाली और महंगाई क्यों है अमीरे जमात इस्लामी का सवाल कहते हैं इन हाउस तब्दिली मसले का हल नहीं मसले का हल सिर्फ शफाफ इंतखाबात है सिराज रहका कराची ताचे तराल महंगाई के खिलाफ मोहिम का एना हमने बिल्कुल उस वक्मिट्मेंट की थी कि साउथ सेक्टेरियर्ट हम काइम करेंगे और इन्शालला उस पिर हम काइम हैं और उसके लिए वरकिंग हमने कर लिए अडिमस्टेटिवली हमारी पूरी त्यारी कंप्लीट है बस पिलिटिकल हमने कंसेंस करना है उसके बाद उसको हम फाल कर देंगे मार्च होने वाला है मार्च वाले जब आएंगे तो फिर देखा जाएगा जनूबी पंजाब सूबार सेकेटरी एट का मसला मुशावरत से हल करेंगे वजीर आला पंजाब उस्मान वजदार की 24 न्यूस से खुसूसी गुफटगू कहते हैं मार्च वाले आएंगे तो देखेंगे महंगाई के खात्मे के लिए वजीर आजम ने रोड मैप दे दिया है खौजा साथ रफीक और सल्मान रफीकी जमानत की अपीले ही सुप्रीम कोर्ट में समात के लिए मकरर जस्टिस मगबूल बाकर के सरवराही में तीन रुपनी बेंच 24 फरवरी को केस सुनेगा नैब और दीगर फरीकेन को नोटिस कराची पोटरस से सोयाबीन जहास की मुंतकली के खिलाफ मजदूरों का इहतजाज बंदरगाह जाने वाला रास्ता बंद कर दिया इंतजामिया के खिलाफ नारे खुशाब में डियेफो जंगलाद की मिली भगर निलामी के बगएर रावलफिंडी रूप पर लगे दरख काटने की इजाज़त दे दी 24 न्यूस की टीम को देखकर डियेफो गाड़ी भगा कर ले गया मकबूसा कश्मीर भी 201 में रोज भी कर फ्यू भारती मजालिम आज भी जारी 80 लाग से जायत कश्मीरी केर खैबर पफ्तून खुआए समनी भी मचली मंडी बन गई उपोजीशन अरकान का एवान में शदीद एहतजाज बिजली चोर और आटा चोर के नारे शौकत यूसफ जाई का उपोजीशन से मौाफी मांगने का मतालबा अकरम दुरानी कहते हैं स्पीकर के मौाफी मांगने तक एहतजाज खत्म नहीं होगा बिलावल भुट्टू एक बार फिर हकूमत पर बरस पड़े बोले बेनसीर इंकम स्पोर्ट प्रोग्रेम पर हमला गरीब अवाम पर है नालाइक और नाहल हुकमरानों को गरीब खावातिन की माली इमडाद बरदाश नहीं दिखाएगे खुआप पुराने पाकिस्तान में ही रह गए नौजवान हाथों में डिग्रियां लेकर घूम रहे हैं पाकिस्तान मुश्किल वक्त से निकल आया कोशिश है पाकिस्तान को फलाही रियास्त बनाएं अब तक अमीर अमीर तर और गरीब गरीब तर होता रहा हर माह 80,000 अफराद को बगएर सूथ कर्जा देंगे वजिर रियाजम का लिया में एहसास असाचा जात मुन्तकली प्रोग्राम की तक्रीब से खिता हमारी भी तो सुन लो लिया में नजर अंदास करने पर तहरीक इंसाफ के कारकुनान का इहता जाज पी टी आई के जलाई सद्र गाबर खेतरान को पिंडाल में जाने से रोक दिया क्या वो साथियों समेश बादो से रोगा है सिन्द के वजीर साइद उजरी का कहना है हम घर ना गिराने के मौकिफ पर काइम है मतासरीन को हमने सुप्रीम कोट के बाहर नहीं भेजा सरकारी जमीनों पर कबजे करने वाले सरकारी अफसरान के हिलाफ का रवाई जोने चाहिए तमाम इदारे एक पेज़ पर हैं तो फिर बदहाली और महंगाई क्यों है अमीरे जमात इसलामी का सवाल कहते हैं इन हाउस तबदीली मसले का हल नहीं मसले का हल सिर्फ शिफाफ इंतखाबात है सिराज रहका कराची ता चितराल महंगाई के खिलाफ मोहिम का एला हमने बिल्कल उस वक्मिट्मेंट की थी कि साउथ सेक्टेरियर्ट हम काइम करेंगे और इन्शालला उस पर हम काइम हैं और उसके लिए वरकिंग हमने कर लिए एड्मिस्टेटिवली हमारी पूरी त्यारी कंप्लीट है बस पुलिटिकल हमने कंसेंस करना है उसके बाद उसको हम फाल कर देंगे मार्च होने वाला है मार्च वाले जब आएंगे तो फिर देखा जाएगा जनूबी पंजाब सूबार सेकेटरियेट का मसला मुशावरत से हल करेंगे वजीर आला पंजाब उस्मान वजदार की 24 निउस से खुसूसी गुफतगू कहते हैं मार्च वाले आएंगे तो देखेंगे महंगाई के खात्मे के लिए वजीर आजम ने रोड मैप दे दिया है खौजा साथ रफीक और सल्मान रफीकी जमानत की अपीले ही सुप्रीम कोर्ट में समात के लिए मकरर जस्टिस मगबूल बाकर के सरवराही में तीन रुपनी बेंच 24 फरवरी को केस सुनेगा नैब और दीगर फरीकें को नोटिस कराची पोटरस से सोयाबीन जहास की मुंतकली के खिलाफ मजदूरों का इहतजाज बंदरगाह जाने वाला रास्ता बंद कर दिया इंतजामिया के खिलाफ नारे खुशाब में डियेफो जंगलाद की मिली भगत निलामी के बगएर रावलफिंडी रोज पर लगे दरख काटने की इजाज़त दे दी 24 न्यूस की टीम को देखकर डियेफो गाड़ी भगा कर ले गया मकबूसा कश्मीर में 201 में रोज भी कर्फ्यू भारती मजालिम आज भी जारी 80 लाग से जाएद कश्मीरी केर, खुराक और अद्वियात की शदीद किल्ड चपे चपे पर भारती दरिंदे तायूनात सड़कें सुनसा बहाबलपूर की तेसिल गिसमान मंडी के नौजवान को दूसरी शादी करना महंगा पड़ गया पहली बीवी के दर्खवास पर अदालत में एक साल कैर और पांच लाग जर्माने की सजा सना दूए और मादरी जुबान शनाखत का जरिया पाकिस्तान समय दुनिया भर में आज मादरी जुबान का दिन मनाया जा रहा है पाकिस्तान के सरजमीन में भोली जाने वाली जुबाने हजारों बरस की तारीख रखती है